हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं for engineering mathematics BSc student graph theory पे मैंने वीडियोस अपलोड करना स्टार्ट किए और मैंने काफी सारी बेसिक कंसेप्ट्स एंड Terminology मैंने आपको graph theory के अंदर बताई है और मुझे लगता है आपको बहुत अच्छी लगी होगी। स्टूडेंट I पे जाके मेरे वीडियोस को देख सकते हैं या लिंक्स डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, कमेंट में भी मिल जाएगा। स्टूडेंट आज मैं आपके सामने बताने वाला हूं सम इंपॉर्टेंट ग्राफ, जिसमें Complete Graph क्या होता है, Regular Graph क्या होता है, bipartite graph क्या होता है, कंप्लीट bipartite graph क्या होता है, ऐसे और भी बहुत सारे ग्राफ है जिसके बारे में आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं। तो सुन देखिए, करेंगे यहाँ पे सम इंपॉर्टेंट ग्राफ। सबसे पहले बात आता है Complete Graph क्या होता है। A simple connected graph is said to be the complete if each vertex is connected to the every other vertex. अगर हर वर्टेक्स बाकी सभी वर्टेक्स से कनेक्टेड है तो यार वो हमारे पास क्या होता है, सुन Complete Graph होता है। फॉर एग्जांपल जैसे ये वर्टेक्स है तो ये इससे कनेक्टेड है, इसमें यहाँ पे तीन वर्टेक्स है तो ये वर्टेक्स इससे भी कनेक्ट हो रही है, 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 तो हर वर्टेक्स दूसरी वर्टेक्स से क्या हो रही है यहाँ पे कनेक्ट हो रही है, तो ये Complete Graph होगा। इसी टाइप से आप इससे भी समझ सकते हैं, जैसे ये है तो ये इन चारों से कनेक्टेड है, ये है तो इन चारों से कनेक्टेड है, राइट। तो ये हमारे पास क्या होगा, इसमें Complete Graph होता है। बात करेंगे Regular Graph क्या होता है। A graph G is said to be the regular if every vertex has the same degree. यहाँ पे सुन डिग्री का कंसेप्ट मैंने आपको बताया था, आप IT पे जाके मेरा प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं जहां पर मैंने डिग्री के बारे में बताया था। डिग्री का मतलब ये होता है कि एक जो वर्टेक्स है उससे कितनी एजेस निकल रही है वो उसकी डिग्री होती है, राइट। तो अगर हमारे पास कोई भी ग्राफ है जिसकी हर वर्टेक्स की डिग्री यहाँ पे क्या आ रही है, इक्वल आ रही है, तो यार वो हमारे पास क्या होता है, Regular Graph होता है। जैसे यहाँ पे देखिए इसकी टू डिग्री आ रही है, इसकी भी टू आ रही है, इसकी भी टू आ रही है, इसकी भी टू आ रही है, तो सुन ये Regular Graph है, इसको बोलते हैं टू Regular Graph, है ना, क्योंकि इसकी हर एक की डिग्री टू आ रही है। जैसे यहाँ पे देखेंगे तो हर एक की डिग्री चार आ रही है, एक आ रहा, एक एज आ रहा, दो आ रहा, तीन आ रहा, चार आ रहा ना, तो चारों वर्टेक्स से कनेक्ट है और चार इसकी एज निकल रही है। तो सुनिए हमारे पास क्या आएगा, फोर Regular Graph कहलाएगा, राइट। इसी तरह से अगर बाई चांस कोई भी ग्राफ ऐसा जिसकी हर वर्टेक्स की तीन एज निकल रही है तो उसकी तीन डिग्री होगी, वो हमारे पास थ्री Regular Graph हो जाएगा। क्लियर है, ये ध्यान देने की जरूरत है। आगे बढ़ते हैं। सो सुन बात करेंगे Bigraph या bipartite graph क्या होता है। If the vertex set V of a graph G can be partitioned into two non-empty disjoint subset X and Y in such a way that edge of G has one end in X and one end in Y. तो सुनिए, हमें मान लीजिए ये हमारे पास कोई वर्टेक्स को कनेक्ट करने वाली एज है, इसका एक एंड तो एक सेट में जाए और दूसरा एंड दूसरे सेट में जाए। देखो सबसे पहले तो ये हमारे पास सेट है, जितने भी हमारे पास वर्टेक्स है उसको एक सेट में लिख लो। अब देखो ये हमारे पास आपस में कनेक्टेड है, सुन देखिए आप, ये कनेक्टेड है, ये कनेक्टेड है, तो ये एक सेट में जाएगा और ये बाकी जो है मतलब ये वाला है और ये वाला ये दूसरे सेट में जाएगा। देखो यहाँ पे ये मैं अगर मैं इसको लूँ, मान लीजिए मैं देख लेता हूँ, एक एक्स ले लेता हूँ, एक वाई ले लेता हूँ, राइट। इसमें मैंने यहाँ पे ले लिया we one, right. तो दूसरा वाला जो सेट होगा उसमें क्या जाएगा, इसमें एक तो we seven जाएगा और एक we to जाएगा। क्लियर। अब हम बा, बात करते हैं सुन we six. तो सुन ये we six इससे कनेक्टेड है, ये इससे कनेक्टेड है, राइट। तो ये वाली जो वर्टेक्स है, है ना, ये क्या जाएगी, ये इस वाले में जाएगी क्योंकि ये दोनों आपस में कनेक्टेड है। तो सुन ये हमारे पास क्या आ जाएगा, ये we six आ जाएगा। क्लियर है।
इसी टाइप से हम बात करेंगे सुन, ये वाला जो ये इससे भी कनेक्ट हो रहा है, है ना, तो इसका मतलब ये वाला जो है ये किसमें जाएगा सुन, इसमें जाएगा, राइट, है ना, क्योंकि ये हमारे पास इसमें आ रहा था, ये वी फाइव आ जाएगा, क्लियर है। अब देखिए सुन, ये इससे कनेक्ट हो रहा है तो इसका मतलब ये वाला जो है जो और ये भी इससे कनेक्ट हो रहा है तो ये वाला ये अलग जाएगा, तो सुन ये हमारे पास क्या जाएगा, वी थ्री चला जाएगा, राइट। तो और सुन ये आप देखेंगे तो ये इससे कनेक्ट हो रहा है तो यार ये भी हमारे पास, क्योंकि ये आपस में कनेक्ट नहीं हो रहा, क्लियर है। जो भी वर्टेक्स है ना किसी एज के साथ कनेक्ट हो रही है तो उसका एक एंड पॉइंट किसी एक सेट में जाएगा और दूसरा जो होगा वो दूसरे सेट में जाएगा और दोनों एक दूसरे से डिसजॉइंट होते हैं, राइट। तो यही समझाने की कोशिश कर रहा हूं। तो सुन यहाँ पे ये वी फाइव आ गया, तो सुन यार ये हमारे पास वी फोर आ जाएगा और ये दोनों हमारे पास क्या हो गया सुन, अलग अलग हो गया, राइट, पार्टीशन हो गया यहाँ पे, है ना। और ये ध्यान देने की जरूरत है कि जो भी हमारे पास वर्टेक्स, जो भी हमारे पास एज है और उसका एक पॉइंट एक में जा रहा है और दूसरा एंड पॉइंट दूसरे सेट में जा रहा है, इस टाइप के जो ग्राफ होता है उसको हम क्या बोलते हैं सुन, bipartite graph बोलते हैं। सुन बात करेंगे कनेक्टेड ग्राफ। कनेक्टेड ग्राफ क्या होता है? अगर बाई चांस कोई भी अनडायरेक्टेड ग्राफ है said to be the connected if there is a path between every two vertices, हर दो वर्टिसेस के बीच में क्या होना चाहिए, पाथ होना चाहिए ना। जैसे ए, तो ए यहां पे बी के साथ भी पाथ हो रहा है, सुन सी के साथ भी पाथ हो रहा है, डी के साथ भी पाथ आ रहा है, राइट। तो हर वर्टिसेस के साथ इसका क्या हो रहा है, एक पाथ हो रहा है, राइट। तो इस टाइप का जो ग्राफ होता है वो क्या होता है सुन, कनेक्टेड ग्राफ होता है। पर एक बात ध्यान देने की जरूरत है कि जो कनेक्टेड ग्राफ होता है वो बाइपार्टाइट नहीं होता है। अब बाइपार्टाइट क्यों नहीं होता है? क्योंकि मैं बताना चाह रहा हूं कि हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, जैसे मान लीजिए ये है, है ना, ये हमारे पास कोई वर्टेक्स है, तो इसकी एज ये भी है और इसकी एज ये भी है, तो हम एक एक में लेते हैं और बाकी जो दूसरा एंड होता है वो दूसरे में लेते हैं। गेटिंग my point? जैसे मैं आपके सामने बोलूं कि ए इधर लूं तो उधर क्या आ जाएगा हमारे पास, बी आ जाएगा, सी आ जाएगा और डी आ जाएगा, राइट। अब सुन क्या होता है यहाँ पे कि जैसे ए इधर आ गया, बी सी डी इधर आ गया, राइट, है ना। मान लीजिए ये हमारे पास दो क्या हो गया, अलग अलग हमने कर दिया इसको, है ना, कि भाई ए जो हमारे पास है ये वर्टेक्स है, इसकी जो एज है जिसका एंड पॉइंट हमारे पास बी भी आ रहा है, डी भी आ रहा है और सी भी आ रहा है, तो ये आ जाएगा। पर अब बात करते हैं बी के बारे में, राइट। अगर मैं बी लेता हूं यहाँ पे तो बी इधर आ जाएगा, राइट। अब बी से हमारे पास कौन आ, किस कौन कौन सी एज कनेक्ट हो रही है, एक तो ए हो रही है, राइट, एक सी हो रही है और एक डी हो रही है, राइट। तो यार ये आ जाएगा, पर ये तो गड़बड़ हो रहा है ना, क्योंकि बी के साथ सी भी आ रहा है और यहाँ पे बी के साथ सी नहीं आ रहा, तो इस टाइप से हमारे पास यहाँ पे हम नहीं कर सकते। सुन कोई भी ग्राफ हमारे पास कनेक्टेड है तो वो बाइपार्टाइट नहीं होता है। जो मैंने आपको पहले बताया था बाइपार्टाइट की डेफिनेशन, वो आपको समझ में आएगी और इस तरह से हम इसको देख सकते हैं। सुन आगे बढ़ते हैं यहाँ पे। अब होता है हमारे पास कंप्लीट bipartite graph. सुन कंप्लीट bipartite ग्राफ क्या होता है, जो भी हमने एक्स और वाई दो सेट लिए थे, अगर दो सेट के अंदर जो हमारे पास वर्टिसेस थी वो अगर दूसरे सेट के हर वर्टिसेस के साथ एज के साथ कनेक्ट हो रही है तो वो हमारे पास क्या होता है सुन, कंप्लीट bipartite ग्राफ होता है। एग्जांपल लेते हैं सुन, मान लीजिए ये हमारे पास एक ग्राफ दे रखा है, राइट। अब हमारे पास यहाँ पे कौन कौन सी दो हम ले सेट ले सकते हैं, एक तो ये ले ले और एक ये ले ले, क्योंकि ये दोनों जो वर्टिसेस ये किसी एज के साथ कनेक्ट नहीं हो रही, तो सुन V one and V four अलग चला जाएगा, V2 and V3 अलग चला जाएगा, राइट। पर ये जो V1 है ये इसके साथ भी कनेक्ट हो रही है और इसके साथ भी कनेक्ट हो रही है। V4 जो है वो इसके साथ भी कनेक्ट हो रही है और इसके साथ भी कनेक्ट हो रही है, है ना। तो इस टाइप का जो ग्राफ होता है वो कंप्लीट बाइपार्टाइट ग्राफ होता है और उसको यहाँ पे K22, क्योंकि इसमें भी 2 है और इसमें भी 2 है, तो ये K22 हमारे पास डिनोट होता है, है ना। इस सेट में हमारे पास जितने एलिमेंट है वो पहले आएंगे, इस सेट में हमारे पास जितने एलिमेंट है वो बाद में आएंगे, राइट। पर जो मैंने आपके सामने ग्राफ बताया था अभी, अगर आप मैं बताना चाहूँ यहाँ पे ये वाला ग्राफ देखें ना, इसमें यहाँ पे अगर हम देखना चाहते हैं ये एक्स और ये वाई है, तो यहाँ पे इसका हर वर्टेक्स इसके हर वर्टेक्स के साथ क्या होना चाहिए, कनेक्ट होना चाहिए। जैसे V1 है, अपन देखते हैं क्या V1 V7 के साथ कनेक्ट है, यस कनेक्ट है। क्या V1 V2 के साथ कनेक्ट है, यस कनेक्ट है। पर क्या V1 V5 के साथ कनेक्ट है, भैया नहीं है। There is no edge between V1 and V5, so this is not a complete bipartite graph. So ये ध्यान देने की जरूरत है। इस टाइप से आप V, V6 check कर सकते हो कि यार V6 है, V6 V7 के साथ कनेक्ट है, यस कनेक्ट है। V6 V2 के साथ कनेक्ट है, यस कनेक्ट है। V2 V5 के साथ ये हो रहा है, पर इसमें हर वर्टेक्स होनी चाहिए, राइट। पर V1 तो नहीं हुई, V6 हो गई है ना, पर V3 नहीं होगी यहाँ पे। तो लाइक अगर हमारे पास हर वर्टेक्स इसके हर वर्टेक्स के साथ कनेक्ट हो रही है तो होगा, अगर एक हो रही बाकी नहीं हो रही तो फिर वो कंप्लीट bipartite ग्राफ नहीं होगा, राइट। ये ध्यान देने की जरूरत है। अब बात करेंगे सुन सब ग्राफ के बारे में। सब ग्राफ क्या होता है, बिल्कुल सिंपल सी बात है। ये हमारे पास ग्राफ है, इसकी कुछ एजेस को हम यहाँ पे हटा दे और ग्राफ लिख दे तो यार वो हमारे पास क्या जाएगा, इसका सब ग्राफ हो जाएगा। अल्टीमेटली क्या हो रहा है, सबसेट होता है ना। सब ग्राफ का मतलब इसका क्या हो रहा है, सबसेट आ रहा है, मतलब इसकी जो वर्टेक्स और एजेस है उसको हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, मतलब वर्टेक्स तो वही है, एजेस कम कर रहे हैं, है ना। तो ये इसका क्या हो जाएगा, सब ग्राफ हो जाएगा। तो ये हमारे पास like G G E be the graph and V dash be the subset of V and E dash be the subset of E whose end point uh, belong to V dash, then G V dash E dash is graph and it is called as subgraph of GV, है ना। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, इसका सब ग्राफ हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं सुन, अब बात करेंगे सुन decomposition of graph. Decomposition of graph का मतलब क्या होता है, अगर ये ग्राफ है, इस ग्राफ को अगर मैं ब्रेक करूं, है ना, दो पार्ट में तोड़ूं, है ना, तो इनको अगर मैं वापस यूनियन लूं तो फिर ये ग्राफ आ जाए, और अगर इंटरसेक्शन लूं तो वो क्या आना चाहिए, नल ग्राफ आना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो वो हमारे पास क्या होता है, डीकम्पोजिशन ऑफ ग्राफ कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे ये ग्राफ, इसको मैंने यहाँ पे दो अलग अलग पार्ट में इसको तोड़ा, अगर मैं इसका यूनियन लूंगा तो यूनियन लेने पे वापस ये ग्राफ आ जाएगा, और अगर मैं इसका इंटरसेक्शन लेता हूं तो सुन इंटरसेक्शन में हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, ये दो वर्टेक्स कॉमन आ रही है देखो यहाँ पे, है ना, ठीक है ना। तो यार ये हमारे पास क्या आएगा, V4 आ जाएगा, और ये हमारे पास क्या आएगा, V5 आएगा। पर सुन यहाँ पे एज नहीं आ रही, और जब भी हमारे पास यहाँ वर्टेक्स होती है एज नहीं आती, वो हमारे पास क्या कहलाता है, सुन नल ग्राफ कहलाता है। तो आप देख रहे हो ये दोनों को यूनियन करने पर पूरा ग्राफ बन रहा है जी, है ना, ये दोनों का यूनियन करने पर पूरा ग्राफ जी बन रहा है, और इंटरसेक्शन करने पर हमारे पास नल ग्राफ आ रहा है। इस टाइप का जो ग्राफ होता है वो हमारे पास क्या होता है, सुन डिकम्पोजिशन ऑफ ग्राफ कहलाता है। ये प्रोसेस को, है ना, ये डायरेक्ट प्रोडक्ट टाइप का ही है, यूनियन पूरा सेट हो जाता है और इंटरसेक्शन हमारे पास वहां पे क्या आता है, सुन एम्प्टी आता है ना। आगे बढ़ता है, सुन बात करेंगे कॉम्प्लीमेंट ऑफ ग्राफ के बारे में। कॉम्प्लीमेंट ऑफ ग्राफ का मतलब क्या होता है, देखो आप, ये हमारे पास ग्राफ है, अगर इसका कॉम्प्लीमेंट निकालना है तो जो हमारे पास वर्टेक्स आ रही है और जो जो एजेस के साथ वो कनेक्टेड है उसको हटा दो, और जो कनेक्टेड नहीं है वहां एज लगा दो, राइट। जैसे एग्जांपल लेते हैं सुन, है ना, देखो ये दोनों आपस में कनेक्ट नहीं हो रही, यहां लग जाएगा, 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 यहां लग जाएगा। और देखो अब ये कनेक्ट नहीं हो रही है ना, ये तो कनेक्ट हो रही है, ये नहीं हो रही है हमारे पास, राइट, है ना। तो खैर इसको तो हम हटा देंगे, ये वाली हट जाएगी यहाँ पे, ये वाली हट जाएगी, ये वाली हट जाएगी, ये वाली हट जाएगी, है ना। जो जो ब्लैक लाइन है वो हम हटा देंगे यहाँ पे, है ना। और जहां जहां जब जैसे ये कनेक्ट नहीं हो रहा, ये ये नहीं हो रहा, इसको कर देंगे, ये नहीं हो रहा, इसको कर देंगे, राइट। तो ये समझने की जरूरत है, है ना। जो जो भी हमारे पास यहाँ पे वर्टेक्स है जिनके बीच में एज नहीं है, वहां एज लगा देंगे, और जहां पे है एज वहां पे हम हटा देंगे, right. Such graph is known as a complement of a graph. ये इसका क्या हो जाएगा इसमें, कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा। क्लियर है, ये ध्यान देने की जरूरत है। इसमें मैं एक एग्जांपल लेता हूं। मान लीजिए हमारे पास यहाँ पे ये कोई ग्राफ है, क्लियर है, है ना, जो कि ये चार हमारे पास वर्टेक्स है और इसकी एजेस है, है ना। अगर आपको इसका कॉम्प्लीमेंट निकालना है तो कॉम्प्लीमेंट क्या होगा इसमें, ये चार एज है, है ना, इसमें ये आपस में कनेक्ट नहीं हो रही, ये आपस में कनेक्ट नहीं हो रही, है ना, तो ये इसका क्या आ जाएगा इसमें, कॉम्प्लीमेंट आ जाएगा, राइट। ये आपको समझने की जरूरत है। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट। अब इसमें बात आता है प्लानर ग्राफ क्या होता है। अगर कोई भी ग्राफ है जहां पर एजेस एक दूसरे को यहाँ पे क्या कर रही, कट कर रही है, तो उसकी एज को हटा दो, मतलब कट नहीं करना चाहिए, राइट। तो इस ये जो हमारे पास एज आ रही है इसको हम ऐसे करके यूं कर दें, है ना, तो ये इसका क्या हो जाएगा सुन, प्लानर ग्राफ हो जाएगा, राइट। क्या होगा, a graph which can be drawn in the plane so that its edges do not cross is called a plane graph, right, या इसको बोलते हैं प्लानर ग्राफ। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं सुन। अब इसमें हमारे पास क्वेश्चन आ रहा है कि draw planar representation of graph. आपको बस ये ग्राफ दे रखा है, इसका प्लानर रिप्रेजेंटेशन करना। तो पहले हम क्या करते हैं, इसकी एजेस लिख लेते हैं, राइट। तो ये आ रहा ए, ये आ रहा है बी, ये आ रहा है सी, ये आ रहा है डी, ये आ रहा है ई और ये आ रहा है एफ, राइट। अब हमारे पास इसका क्या करना है सुन, प्लानर ग्राफ। तो जो हमारे पास एज है, है ना, वो हम यहाँ पे आ, कर देते हैं सुन, है ना, ताकि ये क्या आएगा, ठीक है। अब देखो सुन, जो जो भी एज है हमारे पास, जो क्या कर रही है, एक दूसरे को क्रॉस कर रही है। जैसे आप देख रहे हो सुन यहाँ पे, ये हमारे पास आपस में कट नहीं कर रही है, ये नहीं कर रही है और ये नहीं कर रही है, क्लियर है। पर सुन ये वाली जो एज आ रही है ना, इसको हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये यहाँ पे यूं हो रही है तो इसको हम यहाँ पे यूं कर देंगे, राइट। इसमें ये भी हमारे पास क्या कर रही है, कट करे तो इसको हम यूं कर देंगे, राइट। इस टाइप से हम इसको यूं कर देंगे। तो सुन ये हमारे पास क्या आएगा, इसका प्लानर ग्राफ हो जाएगा ना, इसका प्लानर रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा। जो भी हमारे पास एज कट कर रही है उसको बाहर की तरफ ले लो, है ना, तो वो हमारे पास क्या जाएगा, इसका प्लानर रिप्रेजेंटेशन आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं सुन, सुन क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि draw K three four bipartite graph. तो सुन ये हमारे पास क्या होता है, Complete Graph होता है। Complete Graph की परिभाषा ये होती है हमारे पास कि यहाँ पे हमारे पास दो सेट लेते हैं जो कि वर्टिसेस के सेट होते हैं, एंड ये जो भी एज, मतलब एज का जो एक एंड पॉइंट होता है वो वर्टेक्स इधर जाता है और दूसरा वर्टेक्स दूसरे सेट में जाता है, एंड इधर का हर वर्टेक्स इधर के हर वर्टेक्स के साथ क्या होता है सुन, कनेक्ट होता है किसी न किसी एज के साथ। तो इस टाइप का जो ग्राफ होता है वो हमारे पास होता है bipartite graph. तो एक सेट में हमारे पास थ्री वर्टिसेस होती है और दूसरे सेट में हमारे पास यहाँ पे फोर वर्टिसेस होगी, इसलिए थ्री फोर होगा, राइट, है ना, ये ध्यान देने की जरूरत है। तो मान लीजिए मैं ले लेता हूँ वी वन, ये ले लेता हूँ वी टू और ये ले लेता हूँ वी थ्री, और इधर मैं चार ले लेता हूँ, इसमें ये लेता हूँ वी फोर, V five, V six and V seven. अब हमारे पास चूंकि Complete Graph है तो Complete Graph में ये होता है कि ये हमारे पास एक सेट हो गया, ये हमारे पास एक सेट हो गया, और हर एक का एंड पॉइंट है, है ना, ये है ना, इसमें ये आपस में कनेक्ट नहीं हो रही है ना, ये ध्यान देने की जरूरत है। ये इसके साथ होगा कनेक्ट, ये इसके साथ भी होगा, ये इसके साथ भी होगा और ये इसके साथ भी होगा, क्योंकि Complete Graph है मेरे पास, राइट, है ना। सो नेक्स्ट इसके बारे में बात करेंगे तो यार ये इसके साथ कनेक्ट हो रहा, ये इसके साथ भी हो रहा, ये इसके साथ भी हो रहा, ये इसके साथ भी हो रहा, राइट। इसकी बात करेंगे तो ये इसके साथ भी हो रहा, ये इसके साथ भी हो रहा, ये इसके साथ भी हो रहा है ना, एंड ये इसके साथ भी हो रहा है, राइट। तो सुन ये जो ग्राफ होगा ये हमारे पास क्या हो जाएगा, सुन कंप्लीट bipartite graph हो जाएगा और ये हमारे पास के थ्री फोर हो जाएगा ना, ये थ्री है और ये फोर, इसको के थ्री फोर बोलते हैं, क्लियर है। तो इस तरह से हम इसको यहाँ पे ड्रॉ करते हैं, आगे बढ़ते हैं। इसमें आपसे पूछा रहा है कि which of the following is regular graph. इसमें Regular Graph का मतलब यहाँ पे क्या होता है, सुन कोई भी ग्राफ जिसकी हर वर्टेक्स की डिग्री सेम आती है वो हमारे पास क्या होता है, Regular Graph होता है। इसमें देखिए यहाँ पे अगर मैं इसकी बात करूं तो यहाँ पे इसकी जो वर्टेक्स है, है ना, इसकी डिग्री टू आ रही है, इसकी डिग्री थ्री आ रही है, इसकी टू आ रही है एंड इसकी थ्री आ रही है, तो ये हमारे पास ये Regular Graph नहीं होगा, राइट। अगर मैं इसकी बात करूं तो सुन इस यहाँ पे डिग्री टू आ रही है, ये भी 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 डिग्री टू आ रही है, सुन Regular Graph हो जाएगा। यहाँ पे आप देखेंगे तो यार ये भी डिग्री टू, सबकी डिग्री टू आ रही है ना, हर वर्टेक्स की डिग्री टू आ रही है, इसलिए ये भी रेगुलर हो जाएगा। सुन यहाँ पे थ्री थ्री डिग्री आ रही है, आप देखेंगे, है ना, तो यार ये हमारे पास क्या हो जाएगा, सुन Regular Graph हो जाएगा, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। सो सर नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि which of the following graph are bipartite graph. इसमें इसमें से कौन सा ऐसा है जो bipartite graph है। bipartite graph की डेफिनेशन मैंने आपको दी थी यहाँ पे। तो हमारे पास देखिए आप ए बी सी है, है ना, ये हमारे पास वर्टेक्स है जो कि एजेस के साथ पी क्यू आर एस के साथ कनेक्टेड है ना, ये इसके साथ कनेक्टेड है, इसके साथ है ना। तो आप देख रहे हो सुन यहाँ पे कि ये ए बी सी अलग हमारे पास एक सेट में आ रहा है and P Q R S जो है वो अलग सेट में आ रहा है। तो यार ये हमारे पास क्या हो जाएगा, एक bipartite graph हो जाएगा। पर सुन ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे जैसे एफ है, ये ई के साथ भी आ रहा है, डी के साथ भी हो रहा है, सी के साथ भी हो रहा है, बी के साथ भी हो रहा है, ए के साथ भी हो रहा है। तो हर वर्टेक्स किसी न किसी दूसरी वर्टेक्स के साथ एजेस के साथ वो कनेक्टेड है, मतलब ये ग्राफ हमारे पास कनेक्टेड है और जब भी कोई ग्राफ कनेक्टेड होता है तो वो बाइपार्टाइट नहीं होता है, राइट। तो यार ये हमारे पास बाइपार्टाइट नहीं होगा, पर ये हमारे पास क्या होगा, सुन बाइपार्टाइट हो जाएगा। सो नेक्स्ट बात करेंगे हैंड चेकिंग थ्योरम क्या बोलती है। हैंड चेकिंग थ्योरम हमारे पास ये बोलती है कि अगर हमारे पास कोई भी ग्राफ है तो उसकी जो वर्टेक्स की डिग्री होती है उसका सम जो होता है वो उसकी एजेस के ट्वाइस के बराबर होता है, राइट। यही हमारे पास थ्योरम होती है, the sum of the degree of vertices of graph G is equal to the twice the number of edges in G, है ना। ग्राफ की जितनी भी वर्टिसेस है उसकी डिग्री का सम उसमें जितनी भी एजेस है उसके ट्वाइस के बराबर होती है, राइट। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो हम आराम से इसको समझ सकते हैं। इसमें इसमें बैठ से एक एग्जांपल समझाता हूँ, उससे समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए हमारे पास एक एग्जांपल है, राइट। तो यहाँ पे जितनी भी वर्टिसेस उसकी हम क्या निकालते हैं, डिग्री निकालते हैं। तो आप देख रहे हो सुन यहाँ पे इसकी डिग्री टू है, इसकी डिग्री टू है, इसकी डिग्री थ्री है, इसकी डिग्री टू है, इसकी डिग्री वन है। तो आप देखो सुन यहाँ पे दो, दो चार, दो छह, तीन, सात, सुन दो और दो चार, दो छह, तीन, नौ और एक दस। तो आप देख रहे हो सुन यहाँ पे टेन हमारे पास क्या आ रही है, इसकी इस ग्राफ की डिग्री के समय हमारे पास कितना आ रहा है, टेन आ रहा है। अब इसमें एजेस निकालते हैं कि यार एजेस कितनी है। तो आप देख रहे हो एक, दो, तीन, चार और पांच, तो पांच हमारे पास एजेस आ रही जो कि इसके क्या है ट्वाइस के बराबर, राइट। अगर हम इसका एजेस को डबल करें तो वो हमारे पास इसकी डिग्री के सम के बराबर आ रहा है। तो इस तरह से ये थ्योरम आराम से इजीली आप वेरीफाई भी कर सकते हैं। क्लियर है? So thank you so much for watching me. और मैं नेक्स्ट वीडियो लेके आने वाला हूं जहां पर मैं ग्राफ का मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन बताऊंगा कि कैसे हम ग्राफ को मैट्रिक्स के साथ रिप्रेजेंट करते हैं। इसमें जो मेरी प्लेलिस्ट है जहां पर मैंने Discrete Mathematics के वीडियोस अपलोड किए वो आप यहां जाके देख सकते हैं। मेरा जो नया वाला चैनल जहां पे मैं शॉर्ट ट्रिक डाल रहा हूं उसकी पूरी प्लेलिस्ट आपको यहां जाके मिल जाएगी। इसमें यहां जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहां जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much for watching me. Like करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.